नमस्कार, S P N nine news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। supremecourt के chief justice D Y chandrachud क्या यहां पर बड़ा ऐलान करते हुए नजर आएंगे? क्योंकि देश की जनता को अभी तक इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। दरअसल ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि राष्ट्रपति draupadi murmu यहां पर बड़ा ऐलान करती हुई नजर आती हैं। अपने भाषण के दौरान justice dy chandrachud को वो बड़ी नसीहत देती हैं। उनका साफ तौर पर कहना होता है कि देश की जनता में कई लोग ऐसे हैं जो कोर्ट का फैसला आने के बावजूद उनको इंसाफ नहीं मिल पाता है। तो क्या वाकई देश की जनता को इंसाफ नहीं मिल पा रहा है कोर्ट के फैसले के बावजूद? तो क्या आप justice dy chandrachud यहाँ पर कोई बड़ा ऐलान करते हुए नजर आएंगे? उन्होंने साफ तौर पर कहा राष्ट्रपति draupadi murmu ने कि dy chandrachud को वो ऐसी कई फाइलें भेजेंगी जिनमें कहीं ना कहीं जो पत्र उनको लिखे जाते हैं, यानी कि राष्ट्रपति draupadi murmu के पास कई जो लोग हैं वो पहुंचते हैं जब अपनी समस्याओं को लेकर के, अपनी परेशानियों को लेकर के। तो जब राष्ट्रपति draupadi murmu उन पत्रों को पढ़ती हैं तो वो ये समझती हैं कि देश में कई ऐसे लोग हैं जो अभी काफ़ी ज़्यादा समस्याओं का सामना कर रहे हैं, यानी कि देश की जो कानून व्यवस्था है वो फिलहाल चरमराती हुई नजर आ रही है, उनमें काफ़ी ज़्यादा सुधार की ज़रूरत है। तो justice dy chandrachud को वो ये नसीहत देती हैं कि हमें जो है कई सारे बदलाव करने की ज़रूरत है, देश की जनता के लिए कई ऐसी आवाज़ है वो उठानी चाहिए। तो तमाम जो चीज़ें हैं वो राष्ट्रपति draupadi murmu की तरफ से यहाँ पर जो है वो कही जाती हैं justice dy chandrachud को। तो क्या justice dy chandrachud यहाँ पर मोदी सरकार के खिलाफ कोई बड़ा एक्शन लेते हुए नजर आएंगे? क्या कोई कड़ा कानून यहाँ पर बनाया जाएगा supremecourt की तरफ से? आप इन सभी मामलों पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए S P N nine news.